खबर व्यापार जगस्य है अग्रनी आईटी कमपणी यच्छी यल टेक्नोलोजी ने सुम्मारकुन नाखपुर के मिहान में अपने परिशर की घोष्णा की जिसका उद्गाटां केंद्रिय मंत्री श्री नितिन गड़करी और माराष्ट के मुख्य मंत्री श्री देवेंद पुमार मुख्य वित्तिय अधिकारी अनिल चानना, कारेकारी उपाद्धिक्से स्री संजे गुप्ता, जिल्ला परिशत अधिक्से अनिशाताई सावर कर। विधायक समिर मेके विधायक प्रुपाल तुमा ने वरिष्ट सरकारी अधिकारीयों और यच्छी यल के प्रबं अंदन समों ने भाग लिया उद्गाटन अवसर पर बोलते हुए स्री निधिन गड़करी इन्हों ने कहा नाकपूर कुछ वर्षों के दवरान एक मतोपुर्ण प्रतिपा केंद्र के रूप में उबरा है और हम निहान में S.C.L. के उद्गाटन में शामिल होकर बहुत प्रसन्न है S.C.L. का अत्यादूनिक परिशर स्तानिये लोको को अपने गुर्यों नाकपूर के प्रवस करने के आउसकते किये बिना अपने इस शहर में वैशिक करियर विकसित करने का अउसर प्रदान करेगी बदलाव लाने और नाकपूर शहर में विज्वन की गुनवत्ता पर सकारात्मक प्रभाव डालने के यसल के इस प्रवस की हम सराना करते हैं मुक्यमंतरी स्री देवेंद्र फड़न विस इन्हों ने कहा महाराष्ट सरकार आर्तिक विकास और राज्य के युवा कर्मचारियों के लिए अधिक अउसर प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है यसल का मिहान परिशर में शहर में स्तानिय प्रतिबा को एक महान मंच प्रदान करेगा मैं इस महतोपुर्ण यात्रा का एक हिस्सा होने और स्तानिय युवाव के उत्थान और रोजगार में निवेश करने पर यसल को बदाई देना चाहता हूँ नाकपुर में केंद्र के रचना के पिछे यसल टेक की पूरे भारत के छोटे शहरों में आवसरों के निर्मान और विस्तार की कारे निचिक दुरुष्टी है पिछले कुछ वर्षों में नाकपुर को एक महतोपुर्ण प्रतिभा केंद्र के रूप में विकसित किया गया है जो उच्च गुनवत्ता युक्त मानाव संसा दोनों की उपल अबदता सु निचित करता है प्रारम्म में HCL Technologies की कारेकारी उपादेख्षे स्री संजे गुपता ने कहा HCL सभी स्तरों और भोगोलिक चित्रों में नए रास्ते बनाने में हमेशा आगे रहा है मिहान में कैंपस की सुरात के साथ हम स्तानिय प्रतिबातक कौश ने विशाल समता को प्रेरीद करने उनके कौशल को बढ़ाने और वाईश्विक IT करियर के लिए उन्हें तयार करने के उन्मित करते है हमारा उद्देश यसील नाकपुर परिशर के माद्यम से शेहर में उपलब दक कुशल प्रतिबा संसादनों का अनुकुल करके नाकपुर को वाईश्विक IT मान चित्र पर लाना चाता है मैं हमारे लक्षो को साकार करने में उनकी सतत साहता के लिए महाराष्ट सरकार का धन्यवाद करता हूँ